गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूं आपके एजुकेटर पूर्णिमा अतर सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 34 करेंगे जिसका सब्जेक्ट है इंग्लिश। क्लास आपकी टेंथ है और ये वर्कशीट है 28 सितंबर की, the theif's Stroy Ruskin Bond. तो एक बहुत ही अच्छी स्टोरी है। इसमें एक लड़का होता है जिसको चोरी करने की आदत होती है, तो वो चोरी करके ही अपना जो है पालन पोषण करता है। ठीक है, वो केवल पंद्रह साल का ही होता है, तो वो काफ़ी एक्सपीरियंस होता है चोरी करने में। तो एक दिन वो रेसलिंग मैच देख रहा होता है और काफ़ी दिन से उसको ना आ, कोई भी आ, उसका हाथ लगा नहीं होता है। तो एक दिन वो देखता है रेसलिंग में एक शरीफ से बंदे जिसका नाम होता है अनिल। ही वाज, जो कि पच्चीस साल का था, लंबा था, पतला सा था और ऐसा लग रहा था कि हाँ इसको ना बेवकूफ़ बनाना ईजी है। He was easy going, kind and simple enough for my purpose. तो वो ये सोचता है, I hadn't had much luck of a late and thought I might be able to get into the young man's confidence. तो वो कहता है कि बहुत दिन से मेरे को कोई, मेरा कोई हाथ लगा भी नहीं है, तो इट्स बेटर कि ये मेरे को जो आदमी है ये सिंपल सा लग रहा है और इसको तो मैं बेवकूफ़ बना ही लूँगा। You look a bit of wrestler yourself. तो जो थीफ होता है वो उसको कहता है अनिल को, यहाँ पे बताया गया ना I met Anil, ठीक है। तो उसको कहता है कि आप ना खुद ही रेसलर के जैसे लगते हो। वो कई बार क्या होता है ना कि जब हम फ्लैटर करते हैं यानी कि मक्खन लगाते हैं तो उस टाइम पे थोड़ा सा हेल्पफुल हो जाता है फ्रेंड बनाने में। I said a little flattery helps in making friends, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आपको बताना है इस एक्सटेक्ट थीफ स्टोरी में क्या होता है कि ये जो ये लड़का होता है हरी सिंह होता है, ठीक है, ये पंद्रह साल का होता है। तो ये अनिल को पहले तो जाता है चोरी की पर्पस पे, बट फिर अनिल इसको कहता है कि भाई देख मेरे पास तो पहले ही खुद नहीं है, लेकिन हाँ मैं तेरी हेल्प कर सकता हूँ, तू मेरे लिए कुछ काम कर देना और मैं तेरे लिए आ, मतलब मेरे घर का खाना वाना बना देना। तो वो कहता है मुझे आता नहीं है, तो ये उसको खाना वाना बनाना सिखाता है, थोड़ा बहुत ये उसको लिखना पढ़ना सिखाता है। उसके बाद ये क्या करता है, एक दिन काफ़ी दिन तक वेट करता है कि बड़ा सा हाथ लग जाए। तो अनिल के जो अनिल जो होता है बाय प्रोफेशन राइटर होता है, तो उसकी बुक जो होती है एक बार पब्लिश हो जाती है और उसको पैसे मिल जाते हैं एडवांस में फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड। तो अनिल क्या करता है, जानबूझ के अपने तकिए के नीचे उनको रख के सो जाता है। तो जो थीफ होता है वो उसके तकिए के नीचे से पैसे निकाल के ले जाता है। एंड uh, उसके बाद जब वो रेलवे स्टेशन पे जाता है भागने के लिए, तो उसको ये रहता है कि भाई uh, मुझे नहीं जाना चाहिए, मुझे पढ़ना लिखना सिखा रहा था वो। और उसके बावजूद वो ये कहता है कि आज जो ये हंड्रेड रुपीज़ हैं, मतलब ये थोड़े से पैसे हैं, ये मेरे को आगे जाके बहुत कॉस्टली पड़ सकते हैं, मेरे मैं अगर पकड़ा गया कभी तो। और ऊपर से मुझे एजुकेटेड मैन बनना है, एक पढ़े लिखे आदमी की अलग बात है, बार बार चोरी करना अलग बात है। तो ये सब सोचता है, वो वापस चला जाता है अनिल के पास और पैसों को, उस दिन बारिश भी हो रही होती है तो पैसे जो है ना थोड़े थोड़े गीले हो जाते हैं, तो वापस तकिए के नीचे रख देता है।
तो अनिल सुबह उठता है, पता तो उसको लग जाता है कि इसने चोरी की थी और ये मेरे पैसे लेके गया था, लेकिन वो कुछ नहीं कहता है उसको और चुपचाप उसको प्राइस के रूप में फिफ्टी रुपीज़ का नोट देता है, वो जो कि स्टिल वो गीला होता है। तो यहाँ पे जो थीफ होते हैं तो इस तरीके से उनका जो लाइफ है थोड़ा सुधर जाता है। तो ये आपकी द थीफ स्टोरी है Ruskin Bond की। तो I hadn't had much of luck lately means that boy hadn't been successful in duping people lately, यानी कि वो काफ़ी दिनों से सक्सेसफुल नहीं हुआ था लोगों को लूटने में, ठीक है ना। Which one of the following looked easy going, यानी कि जिसको बेवकूफ़ बनाना, यानी कि सिंपल सा जो आदमी होता है, तो अनकॉम्प्लिकेटेड ये हो गया, ठीक है। काइंड का कंपनशे कंपैशनेट हो गया, यानी कि दयालु जो होता है काइंड ही होता है। एंड केयर फ्री का मतलब होता है सिंपल, जो सिंपल हो। तो यहाँ पे आंसर बी हो जाएगा। इसने पूछा है कि not fit in Anil character. सुआवे एक तरीके से सिंपल ही होता है, भद्र ही होता है, लेकिन सुआवे में कभी कभी दिखावे के लिए भी कोई इंसान सिंपल बन सकता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट एक्सट्रैक्ट पे। Anil's money in the morning would probably have given me two और three rupees to go to cinema. तो अनिल क्या करता था, उसको दो तीन रुपए भी दे देता था, वो सोच रहा होता है जब उसने चोरी कर ली होती है। But now I have had it all. तो कहता है कि अनिल हो सकता है सुबह मुझे मॉर्निंग में दो तीन रुपए दे दे, मैं सिनेमा चला जाऊं, लेकिन अभी तो मेरे पास सारे हैं ना उसके जो भी उसके पास थे। I couldn't cook his meal, run to the bazaar to learn to write whole sentence any more. तो कहता है कि मैं अब और उसके लिए खाना नहीं बना सकता और सारा का सारा टाइम वो मेरे से होल सेंटेंसेस लिखवाता रहता है, पढ़ना लिखना सिखाता रहता है। I had forgotten them about in the excitement of the theft. तो वो कहता है कि मैं अब मील्स नहीं बना सकता हूँ और बाजार में नहीं जा सकता हूँ, सेंटेंसेस नहीं लिख सकता हूँ, तो ये तो मैं एक्साइटमेंट में भूल ही गया, चोरी के एक्साइटमेंट में। Whole sentence I knew could one day bring me more than a few hundred rupees. तो कहता है कि पूरे के पूरे सेंटेंसेस जो हैं अगर मैं लिख पाऊंगा तो एक दिन मेरे को इन रुपीज से ज़्यादा पैसे सम्मान दिला सकते हैं, क्योंकि वो खुद देखता है कि राइटर की बुक आ गई है तो राइटर भी बुक लिख के ही पैसे लेकर आता है, ठीक है। It was a simple matter to steal, ये एक सिंपल मैटर ही तो है चोरी करने का। And sometime just as simple to be caught. तो कहता है कि इतना सिंपल भी हो सकता है कि कभी पकड़ा जाऊं, but to be real big man, लेकिन एक बड़ा आदमी बनने के लिए उसको क्लेवर और रिस्पेक्टेड मैन बनना पड़ेगा, was something else. I should go back to Anil and told myself if I only to learn read and write. तो वो कहता है कि मैं वापस जाता हूँ और उन्हें इनको ये पैसे वापस कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए Anil's money, how did the narrator have it. Narrator जो था उसके पास कैसे पहुंची? He stole it from Anil, इसने उसने अनिल से चुराई थी। If borrow lend then pick the odd, यानी कि देखो उल्टा यहाँ पे दिया हुआ है, तो बोरो का मतलब होता है उधार लेना, ठीक है।
बोरो का क्या मतलब होता है? उधार लेना। लेंड का मतलब होता है उधार देना, ठीक है। तो इसी तरीके से बाय का खरीदना, सेल इसका उल्टा है, गिव टेक ये भी उल्टा है, ये भी उल्टा है, ये सेम है दोनों, ठीक है। होप का मतलब भी कूदना होता है, स्किप का मतलब भी कूदना होता है। नेक्स्ट सेंटेंस आएंगे whole sentence. Why were whole sentence so important to Hari Singh? Hari Singh चोर का नाम होता है। वो कहता है कि क्योंकि वो एजुकेटेड मैन बनना चाहता था, ठीक है, he wanted to be an educated man, ठीक है। अब what was the dilemma that Hari Singh felt at the station? Dilemma क्या था? डिलेमा का मतलब होता है कि जब हम असमंजस में होते हैं कि यार करें कि ना करें, ऐसी स्थिति में होते हैं ना, मतलब जब हमें नहीं पता होता कि पर्टिकुलरली सर्टेन नहीं होते कि ये काम करना ही है, तो हम डाउट की स्थिति में, डाउट अलग चीज़ होती है, असमंजस यानी कि ये सोच रहे होते हैं कि ये चीज़ करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, मन भी करता है नहीं भी करता है, तो वो स्थिति डिलेमा की कहलाती है, ठीक है। तो what was the dilemma that Hari Singh felt at the station? He wanted to go back to Anil and kept Anil trust. He had stolen Anil money and wanted to return it. ठीक है, तो ये दोनों ही डिलेमा थे, तो यहाँ पे both A and R are true, तो यहाँ पे आंसर ए आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अभी नेक्स्ट पे चलते हैं हम। ये आपका क्लास टेंथ का ही है, ओके ठीक है। तो ये हमारी हो गई है आज की वर्कशीट पूरी। I hope so आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अच्छा बच्चों, यहाँ पे ना अभी जैसे आप लोगों को मालूम है कि आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो है थोड़ा सा पैटर्न जो है पेपर का चेंज हो चुका है, ये आप लोगों को मालूम ही है। कैसे पैटर्न चेंज हुआ है? पहले जो आपका पेपर आता था वो डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में आता था, बड़े बड़े क्वेश्चन लिखने होते थे, बट अभी एमसीक्यू फॉर्मेट में आएगा, जिसमें आपका सिलेबस जो है दो भागों में डिवाइड कर दिया, term one and term two में। टर्म वन आपके दिसंबर में होने वाली है, फोर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, तो उसकी प्रैक्टिस के लिए, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए अनअकैडमी पे फ्री में मॉक टेस्ट है, ठीक है। Get ready to ace the term one exam, free में मॉक टेस्ट है, ठीक है। तो ये आप सीबीएसई क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए हैं, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए हैं, तो आप इनको दे सकते हो, ठीक है। यहाँ पे पाँच से साढ़े छः यहाँ पे दे सकते हो, एनरोल कर सकते हो फ्री में, ठीक है। पच्चीस सितंबर, छब्बीस सितंबर, सत्ताईस सितंबर, अट्ठाईस सितंबर, और ये साइंस और मैथ के मॉक टेस्ट हैं, आप आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हो। जब मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करते हैं तो ऐसा लगता है कि रियल में हम एग्जाम दे रहे हैं, और जब हम एग्जाम देते हैं तो हमें उतना एकदम से नया नया नहीं लगता, तो हमारा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है, ठीक है बच्चा। तो इसको अटेंड करने के लिए लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ओके। और आप इसको एक्सेस करते हो, फ्री में एक्सेस कर सकते हो पूर्णिमा टेन कोड को यूज करके। पूर्णिमा टेन कोड से आप कोई भी live quiz, ten percent discount, special class attend कर सकते हैं, ठीक है। एक और स्पेशल बात, आज हम नेशनलिज्म इन यूरोप को वन गो में एक ही वीडियो में समझेंगे, नेशनलिज्म इन यूरोप, ठीक है। आ, कैसे राष्ट्रवाद की भावना का उदय हुआ, दोनों मीडियम में होगी। और आज सात बजे क्लास है आपकी, ध्यान रहे। कितने बजे है? सात बजे नेशनलिज्म इन यूरोप। एनरोल करने के लिए लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। Mock test, free mock test के लिए भी, एंड आपके जो नेशनलिज्म यूरोप जो लेक्चर होगा, स्पेशल क्लास होगी आज अनअकैडमी पे, उसके लिए भी, ठीक है। मॉक टेस्ट से आप एक तरीके से आपकी प्रैक्टिस टेस्ट है तो आप आसानी से इनको दे सकते हैं और आगे प्रैक्टिस अपनी तैयारी कर सकते हैं। एनरोल फॉर फ्री देखो ये लिखा हुआ है। ओके बच्चों, तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप सो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, have a nice day, may God bless you.